नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचना है। सबसे पहले सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा पीसीएस 2020 के आवेदन की अंतिम तिथि समाप्त हो गई है, लेकिन सरकार ने जो विद्यार्थियों की मुख्य मांग मांग थी कि इस पीसीएस 2020 में दो अतिरिक्त अवसर दिया जाए उन अभ्यर्थियों को जिनकी जो ओवर एज हो चुके हैं, क्योंकि पीसीएस में बहुत बड़े बदलाव किए गए हैं, खासतौर से सिलेबस इत्यादि को लेकर के। और ऐसा हमेशा होता रहा है जब भी संघ लोक सेवा आयोग में या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में कोई बदलाव किया गया है परीक्षा के पैटर्न में, तो दो अतिरिक्त अवसर दिए गए हैं। लेकिन इस परीक्षा में अवसर की मांग के लिए दर्जनों जनप्रतिनिधियों ने पत्र भी लिखा, लेकिन जैसे कि ये सरकार जानी जाती है किसी की बात नहीं सुनती है, तो इस बार भी अभी तक सरकार ने इन विद्यार्थियों की बात नहीं सुनी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पत्र है सतीश महाना जी का, मंत्री हैं औद्योगिक विकास विभाग में। इन्होंने खुद मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। इन्होंने कहा कि पीसीएस 2013 में सी सेट प्रभावितों को दो अतिरिक्त अवसर दिया गया था, इसी तरीके से संघ लोक सेवा आयोग ने भी दिया था। अतः आपसे अनुरोध है कि उपरोक्त को दृष्टिगत ध्यान में रखते हुए दो अतिरिक्त अवसर दिए जाएं, लेकिन सरकार ने अपने ही मंत्री की बात भी नहीं मानी। और इसी तरीके से सुब्रत पाठक जो सांसद है कन्नौज के, उन्होंने भी मुख्यमंत्री को एक पत्र लिखा है और उसमें भी मांग की है कि इन विद्यार्थियों को दो अतिरिक्त अवसर दिया जाए 2020 और 2021 में। इसी तरीके से पीसीएस में दो अतिरिक्त अवसर की मांग की थी। अर्चना पांडे हैं राज्य मंत्री, देखिए यहाँ पर लिखा है भूतत्व एवं खनिज कर्म आबकारी एवं मद्य निषेध। 28 मई को इन्होंने पत्र लिखा था, इसका भी कोई जवाब नहीं दिया मुख्यमंत्री ने। और ये एक और नेता हैं कैलाश राजपूत, विधायक भाजपा, इन्होंने भी पत्र लिखा था विद्यार्थियों की मांग को लेकर के। देवेंद्र प्रताप सिंह ने बहुत सारे जो एमएलसी हैं बहुत सारे उन्होंने पत्र लिखे और उन्होंने मांग की, लेकिन सरकार ने कोई भी बात नहीं मानी। और विद्यार्थी बहुत ही उम्मीद से इस सरकार को लाए थे कि सीबीआई जांच होगी, बहुत सारे लोग पकड़े जाएंगे, तो सीबीआई जांच को भी इसी सरकार ने शुरुआत करी और इसी सरकार ने सीबीआई जांच को भी अप्रत्यक्ष रूप से रोक लगा दिया है। भर्तियां लगभग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से पूरी तरीके से बंद हैं, चाहे वो समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का नया विज्ञापन हो। पीसीएस के पदों को घटा दिया गया है और विद्यार्थियों की बात सुनी नहीं जा रही है। अब बात करते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती महाघोटाले की। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती महाघोटाले में एक बड़ा खुलासा किया है भारत समाचार न्यूज़ चैनल ने, और उसने कहा कि इस महाघोटाले में जो परीक्षा एजेंसी है उसकी बहुत बड़ी भूमिका है। एक सिंडिकेट की तरीके से काम किया गया है और विद्यार्थियों के जो नंबर हैं वो एजेंसी के द्वारा बढ़ाए गए हैं।
भर्ती घोटाले पर हम आपको बड़ी खबर बता रहे हैं। भारत समाचार के पास महत्वपूर्ण साक्ष्य हैं। घोटाले पर भारत समाचार का बड़ा खुलासा। घोटालेबाज कंपनी को खोज निकाला है। जिस कंपनी ने घोटाला किया वो दिल्ली की है। प्रयागराज में इस कंपनी ने सिस्टम लगाया था। उत्तर पुस्तिकाएं प्रयागराज में स्कैन हुई थी। इस कंपनी का पूरा ब्यौरा भारत समाचार के पास है। कंपनी के तार शिक्षा माफियाओं से जुड़े हुए हैं। घोटालेबाज सिंडिकेट बहुत ताकतवर है। उनहत्तर हजार उत्तर पुस्तिकाएं स्कैन हुई थी। स्कैन के दौरान और उसके बाद घोटाला हुआ है।
इसी कंपनी ने सिंडिकेट को ठेका दिया था। किस कंपनी को ठेका मिला ये सिर्फ चार लोगों को पता था। सिंडिकेट को कंपनी की जानकारी किसने लीक की, ये बड़ा सवाल है। यूपी में शिक्षक भर्ती घोटाले पर भारत समाचार ये बड़ा खुलासा कर रहा है। भारत समाचार और एक परत सामने ला रहा है, जिस तरह से भर्ती में घोटाले के तार लगातार जुड़ते नजर आ रहे थे।
देखिए, ये उनहत्तर हजार जो शिक्षकों की भर्ती उत्तर प्रदेश में हो रही थी, इसमें एक बहुत बड़ा खुलासा है और भारत समाचार उस कंपनी तक पहुँच गया है जो दिल्ली की कंपनी, जिसको ये कापी जांचने, ओएमआर शीट जांचने की जिम्मेदारी दी गई थी और उसने प्रयागराज में, इलाहाबाद में अपना वहाँ पर कार्यालय खोला था। ये बहुत बड़ा सिंडिकेट है जिसने ये घोटाला कराया है और बताया जा रहा है कि नौकरियाँ लाखों लाख में बिकी हैं। अब इसमें आज जिस तरह से चीजें सामने आई हैं, इसमें कई सारे बड़ों के नाम भी शामिल हैं। इनका नाम अब वक्त आने पर खुलासा करेंगे।
जी।
ये ठेका मिला था, उसको चार लोग जानते थे।
मतलब खुलासा ये है कि पेपर आउट तो ठीक है, साल्वर तो ठीक है, और इस परीक्षा को आयोजित करने वाली जो कंपनी थी, जो एजेंसी थी, उसने ओएमआर में बहुत बड़ा खेल किया है, ये बताया है भारत समाचार ने। हालाँकि एसटीएफ ने जाँच शुरू कर दी है और ऐसी उम्मीद है कि बहुत जल्दी बहुत बड़ा खेल आपके सामने होगा। लाखों लाख करोड़ों रुपए में ये नौकरियाँ बेच दी गई हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती। उत्तर प्रदेश में बात ये नहीं है कि केवल इसी भर्ती में भ्रष्टाचार होता है, ज़्यादातर भर्तियों में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार होता रहा है और योग्य अभ्यर्थी रह जाते रहे। अच्छा हुआ इलाहाबाद हाईकोर्ट का जो इस भर्ती को जिसने उत्तर कुंजी के कारण स्टे दे दिया था, अगर स्टे नहीं देती हाईकोर्ट तो ये भ्रष्टाचारी, ये महाघोटाले, ये डीजे वाले बाबू और ये सफाई कर्मी आज अध्यापक हो गए होते और जाने कितने नौनिहालों का भविष्य बर्बाद कर चुके होते। यहाँ पर लिखा है कि बहुत सारे नेताओं का भी हाथ है, जाँच में बे, बेनकाब होंगे कई चेहरे। एसटीएफ ने जाँच अपनी शुरू कर दी है और लिखा स्कूल प्रबंधक पर भी कसेगा कब्जा। शिक्षक भर्ती में ज्यादा अंक वाले एसटीएफ की रडार पर। ये देखिए लिखा है शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी, बत्तीस गिरफ्तार, लखनऊ का सिपाही निकला सरगना। वहीं पर आईपीएस अमिताभ ठाकुर ने मांग की है कि अब इस भर्ती की सीबीआई जाँच हो। यहाँ पर लिखा है सिविल डिफेंस के आईजी अमिताभ ठाकुर बुधवार को प्रयागराज में मीडिया से रूबरू हुए और उन्होंने उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती की सीबीआई जाँच कराने की मांग शासन से की है। अमिताभ ठाकुर ने कहा कि उन्होंने इस भर्ती में फर्जीवाड़ा होने पर कर्नलगंज थाने में एफआईआर दर्ज करने की तहरीर दी थी, लेकिन पुलिस ने केस दर्ज नहीं किया। ऐसे में बुधवार को उन्होंने कोर्ट में मुकदमा कराने के लिए केस फाइल किया है। अमिताभ ठाकुर ने बताया कि इस भर्ती के पेपर लीक होने के मामला सामने आए तो इसमें बहुत सारे साक्ष्य मिले हैं, जैसे भारत समाचार ने बताया और अमिताभ ठाकुर ने बताया और इन्होंने जब अपील किया था, एक व्हाट्सएप नंबर जारी किया था, ईमेल आईडी जारी जारी किया था, बहुत सारे लोगों ने इनको बहुत सारे साक्ष्य भेजे थे। मैंने बताया था कि मैंने भी इनको बहुत सारे साक्ष्य भेजे हैं।
उधर न्याय मोर्चा ने देखिए इस तरीके से इसका विरोध किया है, लिखा भ्रष्टाचार मिटाओ, रोजगार बचाओ, भर्ती नहीं भ्रष्टाचार है, यूपी में तानाशाही सरकार है, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा रद्द करो। मैं तो डेढ़ साल से चिल्ला रहा हूँ, लेकिन कोई विद्यार्थी पहले मानने को तैयार ही नहीं था कि इस भर्ती में इतना बड़ा घोटाला हुआ है। परीक्षा के दिन ही मैंने 6 जनवरी को वीडियो बनाया था, 6 जनवरी को ही आप लोगों को बताया था कि इस भर्ती में बहुत बड़ा खेल हुआ है। लिखा है न्याय मोर्चा के संयोजक को कार्यालय से के बाहर रोका, भर, शिक्षक भर्ती परीक्षा में हुए भ्रष्टाचार के खिलाफ न्याय मोर्चा की, तो ये विद्यार्थी आ, अपने कार्यालय के बाहर ही प्रदर्शन कर रहे थे और इनको पुलिस ने रोक दिया। अगली सूचना है टीजीटी पीजीटी की, लिखा प्रतीक्षा सूची के चयनितों को नियुक्ति पत्र जल्द। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक कॉलेजों में 2013 प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक के पद पर चयन के लिए प्रतीक्षा सूची प्रतियोगियों की काउंसलिंग फरवरी माह में हो चुकी है और इन दिनों पूर्व में चयनित अभ्यर्थियों को कॉलेज में नियुक्ति का अवसर दिया गया। यह प्रक्रिया चल रही है। अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक महेंद्र देव ने बताया कि यह प्रक्रिया पूरी होने के बाद प्रतीक्षा सूची के चयनितों को नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सामने समय पर परीक्षा देने की चुनौती। यूपीपीएससी ने अभी हाल ही में अपना नया और संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी किया है। अब चुनौती होगी आखिरकार कोरोना का प्रभाव लगातार बढ़ा हुआ है और किस तरीके से लोक सेवा आयोग ये परीक्षाएँ करवा पाएगा, ये देखने वाली बात होगी। लोक सेवा आयोग के अधिकारियों ने कहा है कि जब संघ लोक सेवा आयोग परीक्षाएँ करवा सकता है जून के महीने में ही, तो हम लोग भी परीक्षाएँ करवा सकते हैं। इधर एलटी ग्रेड के लिए विद्यार्थी परेशान हैं, धरना प्रदर्शन कम से कम 40-45 बार धरना प्रदर्शन कर चुके हैं और फिर से विद्यार्थी कल मिलने गए थे लोक सेवा आयोग के चेयरमैन से, लेकिन लोक सेवा आयोग के चेयरमैन नहीं मिले। लिखा है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष से मिलने गए एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 के अभ्यर्थियों को एक बार फिर निराश होकर के लौट लौटना पड़ा है और तीन माह में लगातार सातवीं बार अभ्यर्थी बिना अध्यक्ष से मिले लौटे हैं। अभ्यर्थियों ने अब आंदोलन करने का निर्णय लिया है। आयोग के गेट पर प्रदर्शन करने के लिए एलटी समर्थक मोर्चा के बैनर तले अभ्यर्थियों ने सिविल लाइन थाना में प्रार्थना पत्र दिया है, लेकिन थाना से उन्हें किसी प्रकार का प्रदर्शन करने की अनुमति नहीं मिली है। यूपीपीएससी ने एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा, तो ये परीक्षा हुई थी, दो विषयों का परिणाम रोक दिया गया था, बाकी का परिणाम जारी कर दिया गया, जिनका परिणाम जारी कर दिया गया उनकी नियुक्ति नहीं हो पाई और सोशल साइंस और हिंदी का अभी तक परिणाम भी जारी नहीं किया गया। तो सरकार तो तानाशाही रवैया अपना ही रही है उत्तर प्रदेश में, चाहे भर्तियों को लेकर के हो। अभी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में भी विद्यार्थियों की आवाज़ को रोकने का प्रयास किया गया था और बहुत सारी एफआईआर करने के लिए कहा गया था, लेकिन आवाज़ रुकी नहीं और अंत में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो पोल है वो खुल गई।
अगली सूचना डीएलएड 2020 की, लिखा डीएलएड 2020 में प्रवेश इसी माह शुरू करने की तैयारी। DElEd diploma in elementary education 2020 में प्रवेश का कार्यक्रम अब तक जारी नहीं हो सका है। वजह कोरोना का बढ़ता संक्रमण है। परीक्षा संस्था शासन को काफ़ी पहले ही प्रस्ताव भेज चुकी है। शासन ने भी कोरोना को देखते हुए निर्णय लेने का निर्देश परीक्षा संस्था को दिया है। अभी एक सप्ताह तक परीक्षा संस्था स्थितियों पर निगाह रखे हुए है और आसान है कि 20 जून के आसपास स्थिति नियंत्रित होने पर प्रवेश का कार्यक्रम जारी हो सकता है प्रदेश के। तो ये जानकारी मिल रही है कि 20 जून के आसपास डीएलएड के जो आवेदन का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया जा सकता है अगर स्थिति सामान्य रहती है। एक और सूचना है आरक्षण को लेकर के। असल में अब उत्तर प्रदेश भर्ती में इतने सारे पेच हो गए, इतने सारे पेच हो गए हैं कि इस भर्ती पर बहुत बड़ा प्रश्न है कि आखिरकार ये भर्ती हो कैसे पाएगी। इन अधिकारियों की और इस सरकार की लगातार लापरवाहियाँ और और गैर जिम्मेदारी इस भर्ती परीक्षा को, इस पूरी की पूरी भर्ती को फंसा दे रही है। इसमें इतने सारे केस हो चुके हैं ओवरलैपिंग को लेकर के, आरक्षण को लेकर के, उत्तर कुंजी को लेकर के, कट ऑफ को लेकर के, ओवरलैपिंग को लेकर के, एमआरसी को लेकर के बहुत सारे मुकदमे, बहुत सारी याचिकाएँ दाखिल हो चुकी हैं और लगातार हो रही हैं। लगभग प्रति सप्ताह या रोज कोई ना कोई याचिका इस भर्ती के लिए दाखिल हो जाती है। तो विद्यार्थियों से भी अपील है कि अनावश्यक याचिका दाखिल ना करें, लेकिन सरकार इस तरीके की उत्तर कुंजी बनाती है और इस तरीके से नोटिफिकेशन में गलती करती है, बहुत सारी आरक्षण नियमावली में गल-, गलती करती है, बदलाव करती है, स्पष्टीकरण नहीं है कहीं पर भी, पारदर्शिता नहीं है। जब रिजल्ट जारी किया था तो उसमें भी कैटेगरी घोषित नहीं किया किस विद्यार्थी का किस कैटेगरी में सिलेक्शन हुआ है। हालाँकि अब जो ये याचिका दाखिल की गई है वो याचिका इसलिए है कि जो ओबीसी और एससी को पाँच प्रतिशत की छूट दी जाती है टीईटी में, उसके बाद में सुपर टीईटी में और उसके बाद में इनका चयन सामान्य वर्ग में हो जाता है जिन विद्यार्थियों के नंबर ज़्यादा हैं, तो इस पर रोक लगनी चाहिए, इसको चुनौती दिया गया है। लिखा आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों का समान वर्ग में समायोजन करने के लिए जारी 25 मार्च दो हज़ार उन्नीस सौ चौरानवे के शासनादेश को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। मामला उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती से जुड़ा है। अजीत कुमार और 25 अन्य की ओर से दाखिल याचिका पर सुनवाई कर रही है। न्यायमूर्ति पंकज मित्तल, न्यायमूर्ति पीयूष अग्रवाल की पीठ ने प्रदेश सरकार से इस मामले में एक माह में जवाब दाखिल करने को कहा। याचिका में आरक्षित वर्ग को सामान्य में समायोजित करने की एनसीटीई और राज्य सरकार की आधिकारिकता को भी चुनौती दी गई है। कहा गया कि सरकार और एनसीटीई को आरक्षण प्रावधान में हस्तक्षेप करके ऐसी छूट देने का कोई अधिकार नहीं है जो पाँच प्रतिशत की छूट दी जाती है। अधिवक्ता आलोक मिश्र का कहना है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में, में सरकार द्वारा टीईटी पात्रता के लिए आरक्षित वर्ग को पाँच प्रतिशत की छूट, एआरटीई परीक्षा में जो यानी कि सुपर टीटी की परीक्षा होती है में पुनः पाँच प्रतिशत की छूट तथा उत्तर प्रदेश आरक्षण नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे की धारा तीन छः एवं शासनादेश 25 मार्च उन्नीस द्वारा आरक्षित वर्ग को आयु की छूट दी जा रही है, जो कि असंवैधानिक है। एनसीटीई और राज्य सरकार को ऐसा करने का अधिकार नहीं है। यह सुप्रीम कोर्ट द्वारा जजों की पीठ द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत के विपरीत है। याची अधिवक्ता का कहना है कि अनारक्षित में सभी वर्ग समाहित हैं। ऐसे में आरक्षित वर्ग के व्यक्ति को सामान्य वर्ग में समायोजित करने में सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के अवसर कम होंगे। इससे सुप्रीम कोर्ट के आरक्षण नियमों का उल्लंघन होता है। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को आरक्षित पदों पर चयनित होने का अधिकार है। तो कुल मिलाकर के ये चुनौती दी गई है कि एनसीटीई को ये कोई अधिकार नहीं है पाँच प्रतिशत की छूट देने की, टीईटी और सरकार को भी सुपर टीईटी में। तो अब देखते हैं इतनी सारी याचिकाएँ रोज़ दाखिल होती हैं और किस किस का निस्तारण हो पाता है और कब क्या होता है। अंत में एक सूचना और है कि उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी के जो आवेदन वो लिए जा रहे हैं अलग अलग कोर्सों के लिए। बीएड की तो लास्ट डेट कल ही है, इसलिए आप लोग अगर अगर चाहें तो UPRTOU से एडमिशन अभी भी ले सकते हैं। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अंत में एक समाचार और है, उसे भी बता दूं कि इंडियन पोस्ट रिक्रूटमेंट डाक विभाग से निकली हैं इस समय बम्पर भर्तियां। अलग अलग राज्यों से अलग अलग सर्किलों से डाक सेवकों की भर्तियां हैं। इस भर्ती में ना तो परीक्षा होनी है और ना ही साक्षात्कार होना है। हाई स्कूल के नंबरों के आधार पर मेरिट बनेगी और विद्यार्थियों को नियुक्ति मिल जाएगी। देखिए लिखा है, भारतीय डाक विभाग ने हजारों पदों पर बम्पर भर्तियां निकाली हैं। इसके लिए आवेदन इंडिया पोस्ट की आधिकारिक website A P post dot in के माध्यम से करना है। इन भर्तियों के लिए आवेदन प्रक्रिया सोमवार 8 जून 2020 से शुरू हो चुकी है। और यहाँ देख सकते हैं लिखा पदों की कुल संख्या चार हज़ार एक सौ छाछठ हरियाणा पोस्ट सर्किल से निकले। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग लिखा हरियाणा पोस्ट सर्किल में कितने पदों पर होगी भर्ती, मध्य प्रदेश में कितने, उत्तराखंड में कितने, तो बहुत सारे पदों पर ही भर्ती हो रही है। लास्ट में एक सूचना और है कि जुलाई में ओ लेवल एग्जाम नहीं होगा, एग्जाम पोस्टपोन्ड कर।